मर्यादा पुरिशुत्तम से कैसे पाएं रक्षा और मर्यादा का वर्दान? मोहिनी एकादशी के दिन प्रभु राम की क्रपा से तवाम भावनाओं और मोर से मुक्ति तो मिलती है, साथ में रक्षा और मर्यादा का वर्दान भी मिलता है. तो अब आपको बताते हैं मोहिनी एकादशी की पूजन विधी साथ ही प्रभु राम की उपासना से रक्षा और मर्यादा का वर्दान प्राप्ते करने का दिव्य प्रियोग भी भगवान राम की उपासना का पर्व है मोहिनी एकादशी मोहिनी कादशी पर प्रभुराम से मिलेगा मर्याधा का वर्तार कहते हैं कि जो इनसान पूरी श्रधा और भक्ती से वरत करता है उसमें स्वेम ही प्रभुराम जैसी मर्याधा का भाव जागने लगता है मोहिनी कादशी जैसा की नाम से आसे है एक बार भगवान विश्णु जब राम आवतार में थे तो राक्षसों का अबत करने की ने इन्नोंने मोहनी वान का उपयोग किया था इससे राक्षस आपस में ही लड़के मर जाते हैं इस दिन भगवान राम का पूजन करने से हमें जितने मी भौतिक मोह है उससे छुटकारा प्राप्त होती है भवान राम का निम्न मंत्र है ओम नीलाम वजस्याम मलको मलांगम सीता समारो पितवाम भागम पालो महासायक चारुपचापम नमा मिरामम रघुमन सनाथम हर वरत और पर्व पर उपासना का एक नियम है उत्तम नियम से वरत करने से फल भी उत्तम ही मिलता है तो आए जानते हैं कि मोहिली कादिशी पर कैसे करें श्रीराम के उपासना भगवान विश्णू के एक हजार नाम है किसी भी नाम का हम लोग जिसके प्रतिय हमारी स्रद्दा हो उसका जब करने एक सोवाट बार या हजार बार या दस हजार या लक्ष बार जब करने से जिस प्रकार से हम भगवान विश्णू का पूजन करेंगे और जिस भावना से प उसमें हम लोग प्रात्य काल उठकर के संध्या पूजन करने के परशाथ भगवान विश्णु की माता लक्ष्मी के साथ तस्वीर लेकर उनका पूजन करें पले उन्हें अश्नानुष्णान कराकर पंचवन कराकर और धूपदीब नैवेद्य वस्त्र यव्योपवीत और न कादशी व्रत पर मुखी रूप से भगवान विश्णु या उनके अव्तारों की पूजा की जाती है प्रभुश्री राम को पी ले फूल, फल, पंचामृत और तुलसी दल अर्पित करें भगवान राम का ध्यान करें उनकी मंत्रों का जाप करें जलिया हार या फला हार ल तो व्रत का उत्तम फल मिलेगा अगले दिन सुभा किसी निर्धन को एक वेला का भूजन या अनका दान करें मन को इश्वर में लगाएं अगर आपकी किसी तरह के मो या लोग से चुटकारा पाना चाहते हैं तो इस मोहिनी कादशी पर श्री राम के विदिवत उपास ना क सकता है कि मारे सरीर गवाही नहीं कर रहा है कि हम लोगे कादशी का परत रखें तो हम लोग ब्रत में जो भी वस्तुएं बताए गई हैं ग्रहन करने के लिए जैसे आप अश्टव ताने ब्रतक नानी आपो मूलं भलं पयाह अविर ब्रामण काम्याचा गुरू बचनम हम लोग ब्रत में हमारे सास्तर में ब्रनीत है आप मने जल होता है जड़ युक्त जो फल होते हैं जिसमें की केला है या फल है दूद है और मखाना युक्त खीर हम लोग खाकर या और और औसधी भी खाते हैं तो औसधी भी ब्रत में लेने का विधाम बतलाया गया है उसको लेकर हम लोग ब्रत रख सकते हैं या हमारा सरीर गवाही नहीं कर रहा है तो हम लोग उस दिन कम से कम अन्न का शेवन करें कैसे करें प्रभु राम की विशेश पूजा भगवान राम के चित्र या प्रतिमा के सामने बैठें पीले फूल और पंचाम्रित अर्पित करें राम रप्षा स्तोत्र का पाठ करें या ओम राम रामाय नमहा का जाप करें जाप के बाद परिशानियों से मुक्ति की प्रात्ना करें पंचाम्रित प्रसाद रूप में ग्रहन करें इस मुहिनी एकादशी पर आप भी मर्यादा पुशोत्तम श्री राम के उपासना कीजिये और राम कृपा के भागी बनिये समझ जाएगी आपकी जिंदगी